Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और आप लोग की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आप लोग को बता दूं, आज इस वीडियो में साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो आप लोग एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं और आपके एग्जाम में आने की सबसे ज़्यादा संभावना है। तो आज इस वीडियो में टॉप 50 क्वेश्चन करने वाले हैं। कितने? 50 इंपॉर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। <clears throat> तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, आप लोग जितना पढ़ चुके हैं बस आप लोग रिवीजन कीजिए, जिनका एग्जाम 8 या 9 10 को है। ठीक है, क्योंकि जितने नंबर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतने आप लोग से पता चलेगा कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, कौन से तत्व की कमी से घेघा रोग होता है? कौन से तत्व की कमी से घेघा रोग होता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है। किसके कमी से? आयोडीन की कमी से, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग इस बात को जरूर ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से अधिक केंद्र एपी सेंटर किसके संबंधित है? एपी सेंटर जो है किससे संबंधित है? राइट आंसर होगा भूकंप से संबंधित है। किससे? भूकंप से संबंधित है, आप लोग को याद रखना है। साथ ही साथ आप लोग को बता दूं, यदि आप लोग इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं इस वीडियो का, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट सवाल है, नमक का रासायनिक सूत्र आप लोग को बताना है। नमक का रासायनिक सूत्र क्या होगा? राइट आंसर होगा एन ए सी एल। क्या होगा? एन ए सी एल नमक का रासायनिक सूत्र होगा, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से डेंगू रोग का एक कारण है। निम्नलिखित में से डेंगू रोग का एक कारण है। राइट आंसर होगा मादा एडिज मच्छर। क्या होगा? मादा एडिज मच्छर डेंगू रोग का मुख्य कारण है, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. चलिए अगला सवाल है, वोल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है, सॉरी बोलोमीटर का उपयोग किया जाता है। राइट आंसर होगा विद्युत चुंबकीय विकिरण मापने के लिए। किसके लिए? विद्युत चुंबकीय विकिरण मापने के लिए, मापने के लिए, यानी ऑप्शन डी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। नेक्स्ट सवाल है, पावर ट्रांसफार्मर का कार्यप्रणाली सिद्धांत किस पर आधारित है? जो ट्रांसफार्मर का सिद्धांत है किस नियम पर आधारित है? राइट आंसर होगा फैराडे के नियम पर। किस नियम पर? फैराडे के नियम पर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है, आप लोग को ध्यान रखना है। अगला सवाल लेते हैं, एक्सरे की खोजकर्ता कौन है? एक्सरे के जो खोजकर्ता हैं ये हैं रोएंटजन। कौन है? रोएंटजन, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, गैस का सीधे ही ठोस में वस्तु में परिवर्तित होना कौन से प्रक्रिया कहलाती है? राइट आंसर होगा डिपॉजिशन। कौन सी? डिपॉजिशन कहलाती है, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, यदि लोलक की लंबाई को चार गुना कर दिया जाए तो लोलक झूलते की समय अधिक होगी। क्या होगी? दो गुना होगी। क्या होगी? दो गुना, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल है, नीचे दिए कि किस माध्यम में ध्वनि तेजी से चलती है? तो आप लोग को पता होना चाहिए लोहे की छड़ में ध्वनि तेजी से चलती है, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, रडार सिस्टम में कौन सी तरंगे का उपयोग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग को पता होना चाहिए रडार सिस्टम में सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट सवाल है, रासायनिक परिवर्तन कौन सा उदाहरण नहीं दर्शाता है? रासायनिक परिवर्तन जो है पानी से बर्फ बनना नहीं दर्शाता है, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, वायु की गति को मापा जाता है। वायु की गति जो है ये एनिमोमीटर से मापा जाता है। किससे? वो एनिमोमीटर से। आप लोगों से ऐसे भी पूछा जा सकता है कि वायु की गति को किससे मापा जाता है, तो आप लोग एनिमोमीटर से मापा जाता है, या आप लोगों से ऑप्शन में दे दिया जाएगा एनिमोमीटर किसके नापने की इकाई है, तो आप लोग रखना वायु की। किसकी? वायु की। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। चलिए आप लोग से क्वेश्चन पूछते हैं, बैरोमीटर से, बैरोमीटर से क्या मापा जाता है? कमेंट बॉक्स में बताइए। बैरोमीटर से क्या मापा जाता है कमेंट बॉक्स में सभी लोगों को बताना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है, कौन सी तकनीकी के द्वारा समुद्र पानी से नमक को अलग किया जाता है? राइट आंसर होगा वाष्पीकरण के द्वारा। किसके द्वारा? वाष्पीकरण के द्वारा समुद्र के पानी से नमक को अलग किया जाता है। अगला सवाल लेते हैं, कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती है? राइट आंसर होगा ओजोन गैस जो होती है पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती है, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल लेते हैं, आर्द्रता मापी जाती है। आर्द्रता किससे मापी जाती है? एनिमोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है। आप लोग है ना, सॉरी, हाइड्रोमीटर से मापी जाती है। किससे? हाइग्रोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है। एनिमोमीटर से जो है यहाँ पे गलत लिखा है, एनिमोमीटर से वायु की वायु की गति मापी जाती है। किसकी? वायु की गति मापी जाती है। हाइग्रोमीटर से जो है आर्द्रता मापी जाती है। नेक्स्ट सवाल है, सूरज पर मुख्यतः कौन सी गैस पाई जाती है? राइट आंसर होगा हाइड्रोजन गैस पाई जाती है। कौन सी? हाइड्रोजन गैस पाई जाती है, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है जो है N A H C O three होता है। क्या होता है? N A H C O three baking soda का रासायनिक सूत्र होता है। अगला सवाल है, वायुमंडल में कितने प्रतिशत नाइट्रोजन होता है? वायुमंडल में 78% नाइट्रोजन होता है। क्या होता है? 78% नाइट्रोजन होता है। आप लोग को ध्यान रखना है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, टाइफाइड किसकी वजह से होता है? टाइफाइड जो होता है जीवाणु यानी बैक्टीरिया के कारण होता है, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है, कोयला खान में कार्य करने वाले को मुख्यतः कौन सा रोग होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप लोग को पता होना, जो कोयले के खानों में कार्य करते हैं उनको ब्लैक लंग नामक रोग होता है। ठीक है, ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक है? राइट आंसर होगा मच्छर। प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक है, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, विकासवाद का सिद्धांत किसके द्वारा प्रमाणित किया गया था? राइट आंसर होगा डार्विन के द्वारा, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। विकासवाद का सिद्धांत जो है डार्विन के द्वारा प्रमाणित किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट सवाल है, मानव शरीर का व्यस्ततम अंग कौन सा है? यह है दिल। कौन सा है? दिल जो है मानव शरीर के सबसे व्यस्ततम अंग माना जाता है, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, हथेली पर रखने से कौन सा तत्व पिघलने लगता है? राइट आंसर होगा गैलीलियम। ठीक है, आप लोग रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, आयनिक यौगिक का क्वथनांक कितना होता है? ये होता है उच्च होता है। क्या होता है? आयनिक यौगिक का क्वथनांक जो होता है यह उच्च होता है। चलिए अगला सवाल है, स्टेनलेस स्टील किस प्रकार की धातु है? स्टेनलेस स्टील जो है यह मिश्र धातु है। कैसी है? मिश्र धातु, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, कांच का महत्वपूर्ण घटक है। कांच का महत्वपूर्ण घटक है। राइट आंसर होगा सिलिका। कांच का महत्वपूर्ण घटक जो है सिलिका है, यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट सवाल है, आवर्त सारणी के आविष्कारक थे। आवर्त सारणी के आविष्कारक कौन थे? ये थे दो मेंडलीफ। ठीक है, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट सवाल है, थर्मल फ्लास्क के आविष्कारक कौन थे? थर्मल फ्लास्क के आविष्कारक जो थे जेम्स दीवर थे। कौन से? जेम्स दीवर, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। जितने भी आविष्कारक हैं उनका नाम आप लोग को पता होना चाहिए, क्योंकि आप लोग एग्जाम में आविष्कारक एक जरूर आप लोगों से पूछा जाएगा। कोई भी आविष्कारक पूछ लिया जाएगा, जितने भी शिफ्ट में होंगे एक न एक कोई आविष्कारक जरूर पूछा जाएगा। ठीक है, कि किसकी खोज किसके द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? राइट आंसर होगा फार्मिक अम्ल होता है। कौन सा? चींटी के डंक में फार्मिक अम्ल होता है, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, तो ये रहे टॉप 50 क्वेश्चन। तो I hope आप लोग को पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जो भी आप लोग टॉपिक पढ़ना चाहते हैं आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, आप लोग को वो टॉपिक जरूर प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।